Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Radiation Physics of DRT part first. जैसा कि आपको पता है रेडिएशन फिजिक्स में अपना टॉपिक चल रहा था electricity and magnetism. Electricity and magnetism में हमने Electricity के बारे में पढ़ लिया था, मैग्नेटिज्म के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे। और मैग्नेटिज्म के अंदर हमारा जो लास्ट लेक्चर का, दैट मीन्स लास्ट लेक्चर में हमने जो डिस्कस किया था वो तो हाँ, वो था हमारा properties of magnets. That means magnetic substances की क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनके बारे में हमने डिस्कस किया था। और उन्हीं प्रॉपर्टी के बेस पे मैग्नेटिक सब्सटेंसेस को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, कौन-कौन से पार्ट्स में डिवाइड किया गया है और उनकी क्या-क्या प्रॉपर्टी होती हैं, उन सब के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया था। तो इसी टॉपिक को आज आगे कंटिन्यू करेंगे, बट कंटिन्यू करने से पहले एक बार हम लास्ट लेक्चर का छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं। तो लास्ट लेक्चर में हमने सबसे पहले पढ़ा था मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में। अब मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में हमारी जो फर्स्ट प्रॉपर्टी थी वो थी मैग्नेटिक परमिएबिलिटी। मैग्नेटिक परमिएबिलिटी आपको क्या बताती है कि कितना मैग्नेटिक फ्लक्स कोई भी सब्सटेंस अपने में से पास आउट होने दे रहा है, ठीक है। इसका ये तो थी अपनी जो थ्योरेटिकल वैल्यू थी, और अगर इसके अपन मैथमेटिकली या फिर फॉर्मूले की बात करें तो वो था अपना mu is equal to B by H, जहाँ पे आप म्यू किसके लिए यूज़ करते हो, मैग्नेटिक परमिएबिलिटी के लिए। बी यहाँ पे है आपका मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी और एच यहाँ पे है मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ के बारे में, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी थी आपकी इंटेंसिटी ऑफ द मैग्नेटाइजेशन, जिसको आप आई से डिनोट करते हो, और इसका फॉर्मूला या फिर इसको अपन डिफाइन करते हैं रेशियो से। रेशियो दैट मीन्स यहाँ पे मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट और मटेरियल का volume, that means I is equal to M by V. Next अगर अपन बात करते हैं जो अपनी तीसरी प्रॉपर्टी थी यहाँ पे, उसका नाम था मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। दैट मीन्स कोई भी जो आपका मैग्नेटिक मटेरियल वो कितने मैग्नेटिक फील्ड को, ससेप्टिबिलिटी दैट मीन्स संवेदनशीलता, कितने मैग्नेटिक फील्ड को वो सहन करता है, ठीक है, उसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया था। तो अपन मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी को डिनोट करते हैं के से, और इसका फॉर्मूला अपने पास आता है K is equal to I upon H. I है यहाँ पे आपका intensity of the magnetization and H है यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ। तो ये तीन प्रॉपर्टी थी, तीन प्रॉपर्टीज़ के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। नेक्स्ट इन तीनों प्रॉपर्टीज़ के बेस पे हमने मैग्नेटिक सब्सटेंसेस को तीन टाइप्स में डिवाइड किया था, दैट मीन्स तीन प्रकार में बांटा था। वो थे आपके डायामैग्नेटिक सब्सटेंसेस, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस, ठीक है। तो ये जो तीनों मैग्नेटिक सब्सटेंसेस थे, जब आप इनको मैग्नेटाइज्ड करते हो, ठीक है, तो किस तरीके से आप इनको मैग्नेटाइज्ड करते हो, इनकी क्या-क्या प्रॉपर्टी होती है, उनके बेस पे हमने इसको डिवाइड किया था। तो जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में इनके बारे में डिस्कस किया था कि जो आपके डायामैग्नेटिक सब्सटेंसेज होते हैं वो परमानेंट मैग्नेट में नहीं बदल सकते, बट जो पैरा होते हैं वो परमानेंट मैग्नेट में बदल सकते हैं, बट जो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेज होते हैं वो स्ट्रॉन्ग परमानेंट मैग्नेट्स में बदल सकते हैं। इनके अपन ने स्पिन और मोशंस की बात की थी कि किसमें कौन सा मोशन होता है, इनके मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी की, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन के प्रॉपर्टीज़ की भी हमने बात की थी। दूसरा, इनमें जो आपका मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा वो कौन सी डायरेक्शन में होगा, वो सारी चीज़ें हमने वहाँ पे डिस्कस की थी, ठीक है। आज हम डिस्कस करेंगे अब अपना जो नेक्स्ट टॉपिक है उसका नाम है हिस्टेरेसिस लूप। तो हिस्टेरेसिस लूप के बारे में अब हम डिस्कस करते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करके। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं यहाँ पे कि हिस्टेरेसिस लूप है क्या, ठीक है। हिस्टेरेसिस लूप एक आपका कर्व है, आप एक ग्राफ प्लॉट करते हो जिसको बी एच कर्व भी बोलते हैं। B H curve, B H curve इसे क्यों बोलते हैं? क्योंकि यह है यहाँ पे बी और एच के बीच में बनाया जाता है। That means आप एक्स एक्सिस पे एच ले रहे हो और वाई एक्सिस पे बी ले रहे हो, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है, डायग्राम के अंदर। और इसे हिस्टेरेसिस लूप भी बोला जाता है। अब यहाँ पे बी क्या है, एच क्या है, ठीक है, और किन किन के बीच में बनाया है आपने इस ग्राफ को और क्यों बनाया है, क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे, जैसा कि आपको पता है कि बी है वो आपका मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी होता है और एच आपका मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ होता है। यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे किस प्रोसेस के लिए है, तो जब आप कोई भी जो आपका न्यूट्रल मटेरियल होता है जब उसको आप मैग्नेटाइज्ड करते हो, that means आप न्यूट्रल मटेरियल को मैग्नेटाइज्ड करने के लिए क्या करोगे, उसको मैग्नेटिक फील्ड में लेके जाओगे। जब उसको मैग्नेटिक फील्ड में लेके जाओगे तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी उसमें आएंगी और वो मैग्नेटाइज्ड होगा, ठीक है। तो वहाँ पे कौन सी एनर्जी का लॉस होता है या फिर कितनी एनर्जी का लॉस होता है या फिर वो किस तरीके से मैग्नेटाइज्ड होता है, वो चीज़ें प्रैक्टिकली देखी गई। फिर उन सब चीज़ों को देख के एक कर्व बनाया गया और उस कर्व को अपन बोलते हैं बी एच कर्व या फिर हिस्टेरेसिस लूप बोलते हैं। अब पहले अपन बात करते हैं इसकी थ्योरी की। The variation of flux density with the magnetic field intensity is not linear. जैसा कि इन्होंने बताया कि वेरिएशन, ठीक है, that means जैसे जैसे आप मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी को बदलते हो वैसे वैसे जो फ्लक्स डेंसिटी बदलेगी, तो उसका जो वेरिएशन होता है that means उनमें जो डिफरेंस आ रहा है, ठीक है, तो उनका जो कर्व बनेगा वो कभी भी लीनियर नहीं होता, that means एक स्ट्रेट लाइन नहीं होती, कर्व्ड बनती है, ठीक है। A graph plotted between B and H is called B H curve. B H के बीच में जो अपन ग्राफ बनाते हैं उसे ही बी एच कर्व कहा जाता है। From this graph it is clear that the curve rises rapidly at first, indicating big change in the value of B for corresponding small change in H.
इस लाइन को समझने के लिए आपको एक चीज़ पहले समझनी होगी। यहाँ पे आप बात करते हैं अपन बी और एच की, तो आपको पता है कि बी यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है और यहाँ पे एच आपका मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ है, ठीक है। इन सब चीज़ों को छोड़ के अगर आप सिंपल लैंग्वेज में बात करो तो यहाँ पे आपने क्या किया कि आप एक न्यूट्रल मटेरियल को मैग्नेटाइज्ड कर रहे हो, ठीक है। तो वहाँ पे दो चीज़ें होंगी, एक इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड होगा और एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड होगा। दैट मीन्स आप का जो जिस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर आप ऑब्जेक्ट को लेके जा रहे हो वो कौन सा होगा, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, और उसके बाद में उस ऑब्जेक्ट में जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है वो कौन सा होगा, इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड। तो अगर उनके बेस पे अपन यहाँ पे बात करें तो जो आपका एच है वो यहाँ पे क्या है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, जो कि आप किसी भी सब्सटेंस पे लगा रहे हो, ठीक है। और यहाँ पे बी क्या है आपका, इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड, जो उस सब्सटेंस में अब प्रोड्यूस हो रहा है। अगर आप ये दोनों चीज़ें समझ के और लेके चलते हो तो आपको ये ग्राफ और कर्व अच्छे से समझ में आएगा। तो अब अपन इस लाइन को समझते हैं, ठीक है, कि ये ग्राफ क्या बता रहा है। फ्रॉम दिस ग्राफ, इस ग्राफ से हमें क्या पता चलता है, ठीक है। इट इज़ क्लियर, ये साफ साफ दिख रहा है that the curve rises rapidly at first, indicating the big change in the value of B for corresponding small change in the H. That means ये आपको बता रहा है कि जब आपका स्टार्टिंग में ग्राफ आप जीरो से यहाँ पे लेके चलते हो, एक्स और वाई एक्सिस जहाँ पे आपके इंटरसेक्ट कर रहे हैं वो आपका O point, that means zero point है। वहाँ से जैसे जैसे आप ग्राफ देख रहे हो कि जीरो से ए में जो ग्राफ जा रहा है, दैट मीन्स उसमें आप देख रहे हो कि जैसे जैसे आप एच को बढ़ा रहे हो, ठीक है, वैसे वैसे आपका बी बढ़ रहा है। बट उसके अंदर आप देख रहे हो कि आप एच को अगर थोड़ा सा भी बढ़ाते हो तो उससे बढ़ाने से बी के अंदर आपकी जो इंक्रीमेंट हो रहा है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। यही चीज़ें इन्होंने यहाँ पे लाइन में बताई है, इस थ्योरी लाइन में बताई है कि it is clear that the curve rises rapidly, जो आपका कर्व है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। एट द फर्स्ट स्टार्टिंग के अंदर जो आपको इंडिकेट कर रहा है big change in the value of B, that means B की वैल्यू में बड़ा चेंज आ रहा है, जबकि उसके कॉरस्पॉन्डिंग में एच में आपने थोड़ा ही चेंज किया है। एच आपका क्या है यहाँ पे, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है और बी इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड है। जब आप किसी भी मटेरियल को, किसी भी सब्सटेंस को मैग्नेटाइज्ड करते हो तो थोड़ा सा एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाने से ही क्या हो जाता है, उसमें जो उसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड की प्रॉपर्टीज प्रोड्यूस होती है वो बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो जाती हैं। ये आपको ये ग्राफ शो कर रहा है, ठीक है। The slope of this curve gradually decreases, indicating a small change in B for increasingly larger value of H. अब जैसा कि आपका ए पॉइंट था, ए पॉइंट एक ऐसा पॉइंट था जहाँ पे बी की वैल्यू क्या चली गई थी, मैक्सिमम चली गई थी, अब इससे ज़्यादा नहीं जा सकती। अब जैसे जैसे आप एच की वैल्यू को कम करते हो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि एच की वैल्यू आपने बहुत ज़्यादा कम की, बट बी की वैल्यू थोड़ी ही कम हुई। दैट मीन्स यहाँ पे क्या होता है कि आप एच की वैल्यू को अगर जीरो भी लेके आ जाते हो तो भी आपकी बी की वैल्यू That means जो आपका इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड है वो कुछ ना कुछ ऑब्जेक्ट में रहेगा। जैसे कि आप ग्राफ में देख सकते हो, आपका ग्राफ पहले जीरो टू ए गया, ए आपका मैक्सिमम पॉइंट था यहाँ पे, ठीक है। मैक्सिमम पॉइंट के बाद में आपका ग्राफ आता है वापस बी पॉइंट पे, स्मॉल बी पॉइंट लगा रखा आपने ग्राफ के अंदर। वहाँ पे आप देख सकते हो कि आपकी एच की वैल्यू जीरो है। That means जो आपने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाया था वो वहाँ पे आपने जीरो कर दिया, बट वहाँ पे इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू आपको मिल रही है कुछ ना कुछ। That means यहाँ पे क्या होता है कि जो मैग्नेटिक सब्सटेंस है जिसको आप मैग्नेटाइज्ड कर रहे हो उसके अंदर इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो चुका है और वो मैग्नेटाइज्ड हो चुका है और उसके अंदर वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी रह चुकी है। इसी रीजन से जब आप एच की वैल्यू जीरो कर देते हो उसके बाद में भी उसमें इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू आपको कुछ ना कुछ मिल रही है, ठीक है। नेक्स्ट, अगर आपको इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू को जीरो करना है, जैसा कि आप ग्राफ में बी से सी तक चलोगे, ठीक है, ग्राफ में बी से सी पे चलोगे, जैसे सी पे आपकी वैल्यू क्या हो रही है, जीरो ही है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा ये अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। A stage is reached when the slope of curve becomes constant and this condition is known as saturation. एक कंडीशन ऐसी आएगी जब आपका जो स्लोप है, कर्व का जो स्लोप होता है, जो ढाल जिसको बोलते हो आप हिंदी में, वो क्या बन जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। तो उस कंडीशन को अपन कौन सी कंडीशन बोलते हैं, सेचुरेशन की कंडीशन बोलते हैं, ठीक है। अब अपन बात बात करते हैं इस पूरे ग्राफ की। अपन ने स्टार्टिंग में बात की थी केवल कि आपने एच थोड़ा सा बढ़ाया, बी की वैल्यू ज़्यादा बढ़ी, फिर आपने एच की वैल्यू ज़्यादा घटाई बट बी की वैल्यू कम घटी, ठीक है। अब अपन बात करते हैं if we take ferromagnetic substances, अगर अपन कोई भी फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस या फेरोमैग्नेटिक मटेरियल लेते हैं तो यहाँ पे क्या प्रोसेस होती है, और उसी के अकॉर्डिंग इन्होंने ये ग्राफ बनाया है। बिकॉज फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेज ही कंप्लीटली परमानेंट और स्ट्रॉन्ग परमानेंट मैग्नेट में वो कन्वर्ट होते हैं, तो उन्हीं के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे बताया कि किस तरीके से मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ एक मटेरियल से दूसरे मटेरियल में जाती हैं। If we take ferromagnetic material in completely demagnetization state, अगर अपन फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को लेते हैं जो कि कंप्लीटली कौन सी स्टेट के अंदर है, डीमैग्नेटाइजेशन स्टेट, दैट मीन्स उसमें कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, ठीक है। And make it to undergo through a cycle of magnetization. अब हम उस मटेरियल को किस में लेके जा रहे हैं, एक साइकिल के अंदर, दैट मीन्स एक मैग्नेटाइजेशन की प्रोसेस के अंदर उसको एंटर करा रहे हैं। तो उसमें क्या होता है, in which H is increased from zero, H को आप जीरो से स्टार्ट करते हो, जैसे कि आप ग्राफ में देख रहे हो यहाँ पे, टू ए मैक्सिमम, ठीक है। आप कहाँ तक लेके जाते हो उसको, जीरो से ए तक लेके जाते हो मैक्सिमम, जितना आप एच को कर सकते हो। आपको वहाँ पे बी की भी मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, दैट मीन्स जितना मैग्नेटाइज्ड होना था उतना वो हो जाएगा, ठीक है। Then decrease to zero, आपने क्या किया, एच को जीरो पे लेके आए वापस, दैट मीन्स आप उसको अब डीमैग्नेटाइज करना चाहते हो। दैट मीन्स जो आप उस पर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगा रहे थे वो आपने जीरो कर दिया, ठीक है। देन रिवर्स्ड, अब उसको आप कौन से डायरेक्शन में लेके गए, रिवर्स डायरेक्शन में, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप जो पहले जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लगा रहे थे अब आप उससे रिवर्स डायरेक्शन में लगाओगे। जब आप रिवर्स डायरेक्शन में लगाते हो तब आप देखते हो कि एक पॉइंट आता है जो आपने ग्राफ में डिनोट किया है सी पॉइंट पे, वहाँ पे क्या होता है कि आपका जो मैग्नेटिक फील्ड, दैट मीन्स जो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस था उसके अंदर इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू आपको जीरो मिलती है। तो दैट मीन्स उसको डीमैग्नेटाइज करने के लिए आपको रिवर्स डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लगाना पड़ेगा, तभी वो जीरो हो पाएगा। अदरवाइज अगर आप एक्सटर्नल फील्ड हटा के छोड़ देते हो तो वो परमानेंट मैग्नेट में बदल जाएगा और आपको एक वैल्यू मिलेगी जो क्या होगी, बी होगी, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो, उसको रिवर्स डायरेक्शन में आपने और इंक्रीज किया, तो और इंक्रीज करने पे आपको ग्राफ में पॉइंट मिल रहा है D, that means minus H max, ठीक है। दैट मीन्स अब वो मैग्नेटाइज्ड होगा कौन से डायरेक्शन में, रिवर्स डायरेक्शन में मैग्नेटाइज्ड होने लगेगा, और रिवर्स डायरेक्शन में कैसा होगा, माइनस एच मैक्स तक होगा, दैट मीन्स मैक्सिमम होगा, ठीक है। And finally brought back to zero. अगर आप अब उसको दोबारा जीरो पे लाना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे आप अगर एच को जीरो पे लेके आते हो तो यहाँ पे आपको ग्राफ में एक पॉइंट दिख रहा है ई, दैट मीन्स यहाँ पे उसमें अब मैग्नेटिक फील्ड मिलेगा लेकिन आपको रिवर्स डायरेक्शन में मिलेगा। पहले उसमें रिवर्स में मैक्सिमम था ई पॉइंट पे, सॉरी डी पॉइंट पे, अब वहाँ पे क्या होगा, जैसे आप एच को जीरो कर दोगे तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड रहेगा। फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस की प्रॉपर्टी होती है कि आप उसको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हो तो वो मैग्नेट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, परमानेंट मैग्नेट्स में। जैसे आप उनको बाहर निकालते हो तो परमानेंट मैग्नेट बने रहते हैं। तो उसी प्रोसेस के बारे में यहाँ पे बताया गया। अब अगर आपको उसको न्यूट्रल करना है दोबारा तो आपको दोबारा से रिवर्स डायरेक्शन में लगाना पड़ेगा। दैट मीन्स जो आपने जिस डायरेक्शन में स्टार्टिंग में मैग्नेटिक फील्ड लगाया था उसी डायरेक्शन में आप अगर मैग्नेटिक फील्ड लगाओगे तो वहाँ पे आपको उसकी वैल्यू जीरो मिलेगी। तो यहाँ पे जो आपकी कंडीशन है ई से एफ की, ग्राफ में आप देख सकते हो ई से एफ की जो कंडीशन है वहाँ पे आप क्या कर रहे हो कि आप मैग्नेटिक फील्ड को दोबारा से पहले जिस डायरेक्शन में लगाया था, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड एच जहाँ पे लगाया था वो दोबारा से लगाते हो तो आप देखते हो कि आपकी जो बी की वैल्यू है वो वहाँ पे जीरो आती है और यहाँ पे एफ पॉइंट से आपने इसको दर्शाई है। तो आप ये देख सकते हो कि किस तरीके से मैग्नेटिक एनर्जी का लॉस होता है और किस तरीके से आपका फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस मैग्नेटाइज्ड होता है, ठीक है। The variation of B with respect to the H can be represented by a closed hysteresis loop. तो ये जो आपका वेरिएशन था कि किस तरीके से आप जब एच को बदलते हो तो बी किस तरीके से बदलता है, ये जो वेरिएशन था यही हम एक कर्व के साथ डिनोट करते हैं और वो कर्व क्या कहलाता है आपका बी एच कर्व या फिर हिस्टेरेसिस लूप कहलाता है, ठीक है। अब ये लूप काम क्या आता है, ये जो आपका क्लोज्ड लूप है ये किसी भी मटेरियल की प्रॉपर्टी को बता रहा है। जो अभी अपन ने लूप के बारे में पढ़ा था वो लूप किसका था, आपका फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस का था। इसी तरीके से फेरो का भी बनता है, डाया का भी बनता है, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस का भी बनेगा, ठीक है। तो वैसे अगर अपन बात करें तो अपन लूप को देख के भी बता सकते हैं कि कौन से सब्सटेंस का, that means loop magnetic properties के बारे में बता रहा है, ठीक है। A study of hysteresis loop of different magnetic material help us to know their magnetic properties. That means कि अगर आप हिस्टेरेसिस लूप की स्टडी करते हो तो उससे आप पता कर सकते हो कि ये कौन से मटेरियल का लूप है। दैट मीन्स आप मटेरियल की मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में यहाँ से पता लगा सकते हो, ठीक है। For example the area of hysteresis loop for the soft iron is smaller than the for steel. जैसा कि एग्जाम्पल इन्होंने बताया है कि जो हिस्टेरेसिस लूप होता है उसका जो एरिया होता है वो अगर अपन बात करें तो अगर आप आयरन का बनाते हो यहाँ पे लूप तो आयरन के लूप का एरिया ज़्यादा होता है, दैट मीन सॉरी आयरन का हिस्टेरेसिस लूप का एरिया कम होता है स्टील के कंपैरिजन में, स्टील का एरिया ज़्यादा मिलता है। दैट मीन्स आप एरिया से यहाँ पे पता करो। इसी तरीके से हिस्टेरेसिस लूप की और भी स्टडीज़ होती हैं जिनकी सहायता से आप मटेरियल की मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में अच्छे से पता कर सकते हो, ठीक है। तो फाइनली बात एक ही है, बी और एच के बीच में ये एक कर्व है जिसको बी एच कर्व बोला जाता है या फिर हिस्टेरेसिस लूप बोला जाता है। बताता है क्या है ये आपको, मैग्नेटाइजेशन की जो साइकिल होती है, दैट मीन्स आप जब किसी भी न्यूट्रल सब्सटेंस को मैग्नेटाइज्ड करते हो तो वो किस तरीके से मैग्नेटाइज्ड होता है, फिर आप अगर उसको डीमैग्नेटाइज्ड करते हो तो वो दोबारा से किस तरीके से डीमैग्नेटाइज्ड होता है, किस तरीके से वहाँ पे बी और एच की वैल्यू जीरो से इनकी एच मैक्स तक आती है और जीरो से माइनस एच मैक्स तक आती है। ये सारी चीज़ें ये कर्व आपको बताता है। अगर आप इन चीज़ें जो आपकी थ्योरेटिकल वैल्यूज़ है या फिर जो आपकी थ्योरेटिकल डेफिनेशंस है, अगर आप इन सब में कंफ्यूज हो रहे हो तो आप एक बार दोबारा से इसको डायग्राम के थ्रू समझ सकते हो। मैं आपको एक बार दोबारा से समझा देता हूँ कि ये कर्व है क्या, इसमें होता क्या है। स्टार्टिंग से आप सिंपल भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में अपन लेके चलेंगे इसको। अपने पास एच है, एच आपका क्या है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है जो आपने किसी भी ऑब्जेक्ट पे लगाया है, और बी यहाँ पे इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड है, कैपिटल बी यहाँ पे इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड है जो कि उस ऑब्जेक्ट में प्रोड्यूस हो रहा है मैग्नेटाइजेशन की प्रोसेस, प्रोसेस के दौरान। अपन यहाँ पे सब्सटेंस लेते हैं फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस जो कि परमानेंट मैग्नेट में बदल जाते हैं। उन्हीं की अगर अपन बात करें तो अपन यहाँ पे जीरो से बात करते हैं, दैट मीन्स जब वो सब्सटेंस आपका न्यूट्रल था, आपने उसको मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया है, ठीक है। अब आप मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू को बढ़ाते हो, दैट मीन्स आप एच की वैल्यू को बढ़ा रहे हो यहाँ पे, ठीक है। जैसे जैसे आप एच की वैल्यू बढ़ाओगे उसके अंदर इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होगा और उसकी वैल्यू भी बढ़ेगी, दैट मीन्स बी की वैल्यू बढ़ेगी वहाँ पे। और एक ऐसा पॉइंट आएगा जब एच आपने मैक्सिमम कर दिया और बी वहाँ पे मैक्सिमम हो गया, वो पॉइंट कौन सा है आपका, ए पॉइंट, जिसको आप स्मॉल ए से यहाँ पे दर्शा रहे हो, ठीक है। ये था जब आपका एच एक मैक्स है यहाँ पे और बी मैक्सिमम है, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो कि जो आपने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाया था, ठीक है, वो आप जीरो कर रहे हो धीरे धीरे। जैसे आप उसको जीरो करते हो तो आप देखते हो कि जो उसमें इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड था जो प्रोड्यूस हुआ था वो जीरो नहीं हुआ, उसकी कोई ना कोई वैल्यू है। That means वो जो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस था उसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ अभी भी हैं, वहाँ पे बी की वैल्यू है और वो आप यहाँ पे ग्राफ में डिनोट कर रहे हो स्मॉल बी पॉइंट से। यहाँ पे बी की वैल्यू कुछ ना कुछ आपको मिल रही है बट एच की वैल्यू आपने जीरो कर दी है, ठीक है। अब अगर आपको उस मैग्नेटिक फील्ड जो आपका इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है जिसकी वैल्यू आप स्मॉल बी मिल रही है आपको, अगर उसको आपको जीरो करना है तो अब क्या करना पड़ेगा, रिवर्स डायरेक्शन में आपको मैग्नेटिक फील्ड लगाना पड़ेगा, ठीक है। उसको डीमैग्नेटाइज्ड करने के लिए आपको रिवर्स डायरेक्शन में चलना पड़ेगा। जैसे ही आप रिवर्स डायरेक्शन में चलते हो that means H की वैल्यू आप माइनस में लेके जाते हो तो आपके पास एक पॉइंट आता है सी, जहाँ पे जो इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड आपको बी मिल रहा था उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब क्या किया गया, आपने एच को और बढ़ाया, ठीक है, तो आप जैसे ही एच को और बढ़ाओगे तो जो आपकी रिवर्स डायरेक्शन थी दैट मीन्स नेगेटिव डायरेक्शन थी, नेगेटिव डायरेक्शन में आपका जो वो सब्सटेंस है उसमें इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होने लगेगा और एक ऐसा पॉइंट आएगा जिसको आप डी पॉइंट यहाँ पे बोल रहे हो, जहाँ पे माइनस एच मैक्स हो जाएगा और माइनस बी मैक्सिमम हो जाएगा। That means internal magnetic field जो उसमें प्रोड्यूस हो रहा है वो आपको मैक्सिमम मिलेगा, ठीक है। अब जो प्रोसेस आपने स्टार्टिंग में ए से बी में की थी वही प्रोसेस आप कर रहे हो डी से ई में। दैट मीन्स आपने एच की वैल्यू कितनी कर दी, जीरो कर दी, बट एच की वैल्यू जीरो करने से बी की वैल्यू जीरो नहीं हुई। आपने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड तो जीरो कर दिया बट आपका जो इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड उसमें प्रोड्यूस हो रहा था जो कि आपका अब रिवर्स डायरेक्शन में चल रहा था, नेगेटिव डायरेक्शन में चल रहा था, उसकी वैल्यू जीरो नहीं होगी, उसकी वैल्यू आपकी कुछ ना कुछ वहाँ पर रहेगी और वो यहाँ पे आप ई पॉइंट से यहाँ पे शो कर रहे हो। अगर उसको आपको जीरो करना है तो आपको दोबारा से रिवर्स डायरेक्शन में करना पड़ेगा और अगर आप यहाँ पे रिवर्स डायरेक्शन करते हो तो पहले आपका पॉजिटिव था, फिर आपने नेगेटिव किया था, तो अब दोबारा कहाँ पे करना पड़ेगा, पॉजिटिव करना पड़ेगा। और जैसे ही आप पॉजिटिव करते हो तो आप ग्राफ में एक और पॉइंट पाते हो जो आपका एफ पॉइंट होता है, जहाँ पे आपकी एच की वैल्यू तो कुछ ना कुछ होती है बट बी की वैल्यू क्या हो जाती है आपकी, जीरो हो जाती है, ठीक है। अब दोबारा से जैसे ही आप एच को और बढ़ाने लग जाते हो दैट मीन्स उसी डायरेक्शन में, तो बी की वैल्यू आपको बढ़ती है और ग्राफ आपका टच कहाँ पे होता है, दोबारा से ए पॉइंट पे होता है और ये साइकिल चलती रहती है। दैट मीन्स इसी साइकिल में आपकी जो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेज है वो इस तरीके से मैग्नेटाइजेशन होते हैं और डीमैग्नेटाइज्ड होते हैं, ठीक है। ये आपका हिस्टेरेसिस लूप था। हिस्टेरेसिस लूप आपका थोड़ा सा टॉपिक हार्ड है बट आपको बता देता हूँ कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम्स में बहुत बार पूछा गया है ये, इसीलिए मैंने इस टॉपिक पे ज़्यादा समय लिया है, आपको दो तीन बार समझाया भी है। अगर फिर भी आपको ये समझ में नहीं आ रहा है तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है, मैं आपको ये समझा दूंगा दोबारा से। अब अपन बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की, आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है।
अब अपन बात करते हैं, अपना टॉपिक है magnetic effects of the electric current. That means electric current में आपने Electricity में पढ़ा था हीटिंग इफेक्ट, कि इलेक्ट्रिक करंट आप किसी भी जब कोयल, सॉरी, किसी भी कोयल या फिर किसी भी सर्किट से पास आउट करते हो तो वहाँ पे हीट उत्पन्न होती है। उसके बारे में यहाँ पे अपन बात करेंगे मैग्नेटिक इफेक्ट की। दैट मीन्स अगर किसी भी सर्किट से आप इलेक्ट्रिक करंट पास आउट करते हो तो वहाँ पे मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस होता है, चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है। और जैसे कि आप नॉर्मली घरों में आप लोगों ने पढ़ा होगा, सुना होगा कि जो आपकी Electricity होती है वो आपको अट्रैक्ट करती है, रिपल्सन करती है। ये चीज़ें आप लोगों ने देखी होगी जब किसी को नॉर्मल शॉक लगता है तो वो सारी चीज़ें किससे होती है, मैग्नेटिक इफेक्ट के कारण होती है। साइंस यहाँ पे आपके लिए बोलती है कि आपका जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है। तो वो किस तरीके से करता है उसके बारे में भी अपन डिस्कस करेंगे। When a current is passed through a stationary conductor a magnetic field is produced. ये आपको बोल रहा है कि आप किसी भी स्टेशनरी कंडक्टर, दैट मीन्स ऐसा कंडक्टर जो कि आपका फिक्स है, अगर आप उसमें से करंट फ्लो कराते हो तो वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होगा, ठीक है। This magnetic field is in cylindrical form and the lines of force form concentric circles about the conductor. कि ये जो आपका मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे प्रोड्यूस होता है, इसके ये कौन सी शेप में होता है, यहाँ पे सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता है। दैट मीन्स जो आपका कंडक्टर है, फॉर एग्जांपल जो आपका कंडक्टर होगा ऑब्वियस सी बात है वो वायर के फॉर्म में होगा, आप वायर के फॉर्म में लोगे उसे, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है कि जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है, ठीक है, जिस जो आपकी लाइंस है जो मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करती हैं, जो इमेजिनरी लाइंस होती हैं जिनके बारे में आपने पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो ये जो लाइंस है ये यहाँ पे क्या करती है कि कंसेंट्रिक सर्किल्स बनाती हैं उस कंडक्टर के चारों तरफ सिलेंड्रिकल फॉर्म में, ठीक है। A compass needle placed very close to the conductor gets deflected. अगर आप देखना चाहते हो कि किसी भी कंडक्टर में अगर आप करंट फ्लो करा रहे हो तो वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो इन सबको चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हो कि उस कंडक्टर के पास में आप अगर कोई भी कंपास नीडल रखते हो तो वो कंपास नीडल डिफ्लेक्ट होती है। दैट मीन्स उसके अंदर डिफ्लेक्शन आता है, वो किसी भी एक एंगल से क्या होगी, डिफ्लेक्ट होगी। और ये उसका डिफ्लेक्शन ही आपको क्या बताता है कि आपका जो सर्किट है, सर्किट में जो आपका कंडक्टर है जिसमें से आपका करंट फ्लो हो रहा है, उस कंडक्टर में से मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो कि आपने एक कंडक्टर के पास में एक कंपास नीडल रखा है और वो कंपास नीडल कैसे डिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। If the direction of the current is reversed, अब आप बात करते हो यहाँ पे डायरेक्शन की, करंट की। करंट की भी आपको पता है डायरेक्शन होती है और मैग्नेटिक फील्ड की भी डायरेक्शन होती है। अगर आप करंट की डायरेक्शन बदल देते हो तो जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी भी डायरेक्शन बदल जाएगी, ठीक है। If the direction of the current is reverse the compass needle also gets deflected in reverse direction. आपने जो कंपास नीडल पास में रखी थी वो सडनली क्या करेगी, अपोजिट डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट होगी। दैट मीन्स इसका मतलब कि जो उसके चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा था उसकी भी डायरेक्शन क्या हो गई है, बदल गई है। इसी रीजन से जो आपकी कंपास नीडल है वो भी रिवर्स डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट हुई है। This shows that the current carrying conductor produce a magnetic field which exerts a force on the compass needle. तो ये जो प्रैक्टिकल है ये आपको क्या बता रहा है कि जो आपका करंट कैरिंग कंडक्टर है, दैट मीन्स वो कंडक्टर है जिसमें से करंट पास आउट हो सकता है, वो करंट, वो कंडक्टर आपका मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है और उस मैग्नेटिक फील्ड के कारण क्या हो रहा है कि आपकी कंपास नीडल पे एक फोर्स लग रहा है और उस फोर्स के कारण वो कंपास नीडल आपकी क्या हो रही है, डिफ्लेक्ट हो रही है एक डायरेक्शन में, ठीक है। This is an example for the conversion of electrical energy into the mechanical energy. ये इतनी सारी चीज़ें अपन ने क्यों पढ़ी, ये प्रैक्टिकल क्यों किया, आप देख रहे हो यहाँ पे कि आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी से यहाँ पे मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हो। दैट मीन्स आपने किसी भी एक सर्किट में आपने इलेक्ट्रिक करंट पास आउट किया, वहाँ पे कंपास नीडल रखी और वो कंपास नीडल क्या हो रही है, डिफ्लेक्ट हो रही है, मूव हो रही है। अगर वो मूव हो रही है तो वहाँ पे कौन सी एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है, मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है। दैट मीन्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी को आप मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हो, ठीक है। This effect is called the motor effect. इस इफेक्ट को कौन सा इफेक्ट बोला जाता है, मोटर इफेक्ट बोला जाता है। दैट मीन्स जो आपके इलेक्ट्रिक मोटर्स होती हैं उसमें इस इफेक्ट को काम में लिया जाता है, ठीक है। आपकी मोटर्स के अंदर क्या होती है, सोलिनोइड्स होती है, आर्मेचर होता है, तो उस आर्मेचर को रोटेट करने में यहाँ पे जैसा कि आपने अभी देखा कि मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रहा है, फोर्स लगा रहा है कंपास नीडल पे, और इसी फोर्स को हम काम में लेंगे आगे आपकी जो इलेक्ट्रिक मोटर होती है उसके आर्मेचर को रोटेट कराने में, ठीक है। वो किस तरीके से होता है वो हम चीज़ें आगे पढ़ेंगे कि किस तरीके से आपका magnetic effect of electric current काम करता है। दैट मीन्स ये जो आपका मोटर इफेक्ट आपने अभी पढ़ा, जिसकी हेल्प से आप क्या कर रहे हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हो, और दैट मीन्स आप मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करके और वो मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रहा है, कंपास नीडल पे यहाँ पे फोर्स लगा रहा है, जिसके कारण आपकी कंपास नीडल डिफ्लेक्ट हो रही है। ये एक छोटा सा प्रैक्टिकल है, अगर इस प्रैक्टिकल को बड़े रूप में किया जाए तो अपन इससे इलेक्ट्रिक मोटर बना सकते हैं और आगे बनाई भी जाती हैं, वो इसी प्रिंसिपल पे काम करती हैं, इसीलिए इस इफेक्ट को मोटर इफेक्ट बोला गया है, ठीक है। तो इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। The motor effect can also be obtained by the following method. अब इस मोटर इफेक्ट को अपन मेथड जैसा अपना कि इसको अपन कैसे ऑब्टेन कर सकते हैं, उसके लिए अपन निम्नलिखित मेथड दस में एक प्रैक्टिकल करते हैं और प्रैक्टिकल से हम इसे डेराइव करते हैं। कंसिडर अ कंडक्टर, अपन ने कंडक्टर ले लिया, ठीक है, करंट कैरिंग कंडक्टर जिसमें से करंट पास आउट हो सकता है, which lies at right angle to the magnetic field, जिसको हमने मैग्नेटिक फील्ड के 90 डिग्री के एंगल पे रख दिया। और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये अपन ने कैसे प्रोड्यूस किया, जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हो, नॉर्थ और साउथ आपने दो मैग्नेट पोल ले लिए, ठीक है। दैट मीन्स आपने दो मैग्नेट ले लिए जिनको आपने रखा है। तो यहाँ पे आपको पता है कि मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से नॉर्थ टू साउथ चलता है, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या आपकी नॉर्थ टू साउथ, और आपने इसी के परपेंडिकुलर यहाँ पे क्या रख दिया, एक करंट कैरिंग कंडक्टर, कंडक्टर रख दिया, ठीक है। अब होता क्या है, the magnetic field is produced by the fixed pole pieces as shown in the diagram. जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो, जो आपके फिक्स्ड पोल पीसेज हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल, इनमें क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। If current is passed through the conductor it produces a magnetic field around the conductor. अब जैसे ही आप उस कंडक्टर में से करंट पास आउट करते हो, ठीक है, जो कंडक्टर आपने 90 डिग्री के एंगल पे रखा था, अगर उसमें से आप करंट पास आउट करते हो तो वहाँ पे भी क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। अब आपके पास दो मैग्नेटिक फील्ड हो गए, एक तो आपका जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड था जो आप मैग्नेट्स की सहायता से लगा रहे हो, और दूसरा इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड जो कि आपका करंट कैरिंग कंडक्टर पे था। तो अब इन दोनों मैग्नेटिक फील्ड के बीच में क्या होता है, रिपल्सन और अट्रैक्शन की प्रोसेस होगी, जिसके कारण आपका जो करंट कैरिंग कंडक्टर था वो क्या करेगा, मूव करेगा। और इसी इफेक्ट को अपन कौन सा इफेक्ट बोलते हैं, मोटर इफेक्ट बोलते हैं। बट ये जो मूव करेगा वो भी एक और प्रिंसिपल आता है, आगे आप पढ़ोगे जिसके बारे में, जिस प्रिंसिपल के बेस पे ये मूव करता है। दैट मीन्स ये जो आपका जो करंट कैरिंग कंडक्टर ये कौन सी डायरेक्शन में मूव करेगा, यहाँ पे रिपल्सन फोर्स लगता है, अट्रैक्शन फोर्स लगता है, वो सारी चीज़ें आपको एक और रूल बताता है, वो अभी हम अपन आगे यहाँ पे डिस्कस करेंगे। This magnetic field interact with the original magnetic field and force is developed. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, दो मैग्नेटिक फील्ड होंगे आपके पास, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल। एक तो आपका जो मैग्नेट से प्रोड्यूस हो रहा है और दूसरा आपका करंट कैरिंग कंडक्टर से प्रोड्यूस हो रहा है। ये दोनों इंटरेक्ट करेंगे और यहाँ पे एक फोर्स उत्पन्न होगा। As a result the conductor move, और इसका रिजल्ट क्या मिलेगा, जो आपका कंडक्टर वो मूव करेगा इन अ डायरेक्शन, एक डायरेक्शन के अंदर, which is perpendicular to both the magnetic field and magnetic current. उस डायरेक्शन में मूव करेगा जो डायरेक्शन आपके मैग्नेटिक फील्ड के भी परपेंडिकुलर हो और आपका जो करंट वहाँ पे था, ठीक है, उसके भी परपेंडिकुलर हो। दैट मीन्स दोनों के परपेंडिकुलर हो, एक तीसरी डायरेक्शन, उस डायरेक्शन में वो आपका कंडक्टर मूव करेगा, ठीक है। तो दैट मीन्स यहाँ पे मोटर इफेक्ट आपको पता चला कि किस तरीके से magnetic effect of electric current से एक और इफेक्ट आता है मोटर इफेक्ट, और मोटर इफेक्ट की सहायता से किस तरीके से आपके इलेक्ट्रिक मोटर्स जो आप नॉर्मली देखते हो आपके घर में जो अप्लायंसेज होते हैं वो किस तरीके से मूव करते हैं, उनका बेसिक प्रिंसिपल क्या है, magnetic effect of electric current है और उसमें आपका मोटर इफेक्ट आता है, ठीक है।
तो अब अपन यहाँ पे बात करते हैं अपने एक और रूल की, ठीक है, जिसे आप दैट मीन्स यहाँ पे काम में लोगे। यहाँ पे आपकी दो चीज़ें थी, एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड और एक internal magnetic field. External magnetic field जो आपने मैग्नेट्स की सहायता से लगाया और इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड जो आपके करंट कैरिंग कंडक्टर में प्रोड्यूस हुआ, और दोनों के कारण वहाँ पे फोर्स उत्पन्न हुआ, और वो फोर्स किस डायरेक्शन में हुआ ये किस रूल से आपको पता चला, उस रूल के बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। और वो रूल आपने पढ़ रखा है जिसका नाम है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। अच्छे से आप लोगों ने डिस्कस कर रखा है। ट्वेल्थ के अंदर आपके दो रूल आते हैं, एक फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल आता है और एक आपका फ्लेमिंग्स का आता है राइट हैंड रूल। दो रूल आते हैं। तो यहाँ पे अभी हमारे जो मोटर इफेक्ट में जो रूल अप्लीकेबल होता है वो होता है फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल। तो अभी अपन डिस्कस करेंगे यहाँ पे फ्लेमिंग्स के लेफ्ट हैंड रूल के बारे में कि फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल रूल आपको क्या बताता है। Fleming's left hand rule. The Fleming's left hand rule gives the direction of the force that is produced in the motor effect. यहाँ पे आपको स्टार्टिंग लाइन में इन्होंने बता दिया कि मोटर इफेक्ट में जो फोर्स प्रोड्यूस हो रहा है उसकी डायरेक्शन आपको कौन बताता है, उसकी दिशा आपको कौन बताता है, फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल आपको मोटर इफेक्ट में प्रोड्यूस होने वाले फोर्स की डायरेक्शन के बारे में बताता है। अब इस रूल को अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ पे दो चीज़ें आ रही हैं आपके इस रूल के अंदर, एक आ रहा है फ्लेमिंग और एक आ रहा है लेफ्ट हैंड रूल। तो यहाँ पे रूल तो दैट मीन्स नियम, फ्लेमिंग और लेफ्ट हैंड, फ्लेमिंग साइंटिस्ट था जिसने ये रूल दिया था। तो अब अपन बात करते हैं जो अपना मेन इंपॉर्टेंट है वो है आपका यहाँ पे लेफ्ट हैंड, ठीक है। लेफ्ट हैंड की सहायता से आप इस रूल को अप्लाई करते हो, ठीक है। टू अप्लाई दिस रूल, इस रूल को अप्लाई करने के लिए once left hand is arranged, आपके लेफ्ट हैंड को आपको इस तरीके से अरेंज करना होगा, ठीक है। अरेंज करने के लिए आपको क्या करना होगा, सो दैट द, इस तरीके से कि द थंब, जो आपका थंब है वो the fore finger, fore finger and the middle finger, middle तीन फिंगर हो गई आपके, तीन चीज़ें हो गई, एक आपका थंब हो गया, एक आपकी फोर फिंगर हो गई और एक मिडल फिंगर हो गई, are at right angle to each other. तीनों क्या होनी चाहिए, एक दूसरे से नब्बे डिग्री के एंगल पे होनी चाहिए, दैट मीन्स राइट एंगल बनानी चाहिए, परपेंडिकुलर होनी चाहिए, ठीक है। आपने अरेंज कर लिया तीनों चीज़ों को। अब यहाँ पे अपन बात करते हैं कि तीनों चीज़ क्या डिनोट कर रही है, that means thumb, fore finger और middle finger. Then the fore finger denotes the magnetic field, the middle finger denotes the conventional current and the thumb denotes the force. अगर अपन यहाँ पे बात करें कि जो आपकी फोर फिंगर है वो क्या डिनोट कर रही है, मैग्नेटिक फील्ड को डिनोट कर रही है, जो एन और एस में जो आपका, आपका एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड था जो कि मैग्नेटिक पोल्स के थ्रू लग रहा है, अगर वो कौन डिनोट करता है, फोर फिंगर डिनोट करती है, ठीक है।
और आपका मिडल फिंगर क्या डिनोट कर रहा है, कन्वेंशनल करंट, जो करंट आपने कंडक्टर में फ्लो कर रहा है, अगर उसकी डायरेक्शन कौन दर्शा रहा है आपको, मिडल फिंगर दर्शा रही है। और फोर फिंगर क्या दर्शा रही है आपका, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दर्शा रही है। तो अगर आप इन दोनों फिंगर्स को उन डायरेक्शन में अरेंज करते हो तो जो आपका थंब है वो आपको क्या डिनोट करता है, वहाँ पे लगने वाले फोर्स की डायरेक्शन के बारे में बताता है। ठीक है, तीन चीज़ों गई यहाँ पे, फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड और करंट। अगर आपकी फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को शो कर रही है और अगर आपके मिडल फिंगर कन्वेंशनल करंट के डायरेक्शन को शो कर रही है, तब उस कंडीशन में जो थंब होगा, दैट मीन्स जो थंब के डायरेक्शन होगी वो आपको क्या शो करेगी, वहाँ पे उत्पन्न होने वाले फोर्स की डायरेक्शन को शो करेगी। ठीक है, ये चीज़ें आप डायग्राम के थ्रू समझ सकते हो। अभी अपन डायग्राम के थ्रू समझते हैं इन सब चीज़ों को कि किस तरीके से आपका फोर्स शो होता है थंब की सहायता से। आप डायग्राम में देख सकते हो कि आपने एक लेफ्ट हैंड लिया, लेफ्ट हैंड को आपने तीन जो आपके मेन इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट आपका थंब है यहाँ पे, सेकंड फोर फिंगर और थर्ड मिडल फिंगर, तीनों को आपने 90 डिग्री में अरेंज कर लिया। दैट मीन्स आप देख सकते हो यहाँ पे कि आपका जो थंब और जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड दर्शा रहा है, दैट मीन्स जो आपकी फोर फिंगर है, उन दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल है। ठीक है, और जो आपका दूसरा फोर फिंगर और जो मिडल फिंगर है वहाँ पे भी 90 डिग्री का एंगल है। जैसे कि अगर आप डायग्राम में देखोगे तो डायग्राम में थ्री डी इमेज नहीं बनती है, इस वजह से आपको यहाँ पे 90 डिग्री शो नहीं होगा। बट आप जैसे ही अपने हैंड को अगर इस कंडीशन में आप शो अरेंज करते हो तो आपकी जो दोनों जो फिंगर है, फोर फिंगर और मिडल फिंगर, इनके बीच में 90 डिग्री का एंगल बनता है। ठीक है, तो जैसा कि आपने अभी पढ़ा यहाँ पे आपका मैग्नेटिक फील्ड किसके थ्रू शो हो रहा है, फोर फिंगर के शो। दैट मीन्स अगर फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड को शो कर रही है और मिडल फिंगर करंट को शो कर रही है तो आपका थंब फोर्स को शो करेगा। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखने के लिए, दैट मीन्स इन तीन चीज़ों को याद रखने के लिए आपको मैं एक ट्रिक बताता हूँ। उस ट्रिक को बोलते हैं एफ बी आई. ठीक है, ऊपर से स्टार्ट करो आप, एफ, एफ आपके फोर्स को डिनोट करेगा, बी फोर फिंगर के लिए जो आपको क्या डिनोट कर रहा है यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड, बी किस आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड को अपन बी से डिनोट करते हैं। ठीक है, और आई करंट। ठीक है, अगर आप याद करना चाहते हो इस कंडीशन को या फिर इसको कंफ्यूज नहीं होना चाहते इन सब चीज़ों से, कि दैट मीन्स कई बार क्या होता है कि कई स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, थंब क्या डिनोट कर रहा है, फोर फिंगर, या याद ये चीज़ें यादें नहीं हो पाती हैं, तो इसके लिए आपके पास ट्रिक है एफ बी आई की। ठीक है, एफ बी आई एक वर्ड है जिसको आप याद कर लेते हो तो आपको पता चले। एफ सबसे पहले फोर्स जो थंब, फिर आपका B magnetic field four finger और आई मिडल फिंगर करंट। ठीक है, तो ये तीन चीज़ें हो गई। तो ये आपका फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल हो गया जो कि आप मोटर इफेक्ट के अंदर लगाते हो और तब आपका जो फोर्स की डायरेक्शन आपको मिलती है। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही। Thank you.